नमस्कार आप देख रहे हैं चैलेंज न्यूज मैंनरी शर्मा और अब तक की ब्रेकिंग न्यूज आ रही है चीन ने अमेरिका को दी है चितावनी कहा फिर हो सकता है 9-11 जैसा बड़ा हमला तुश्मन समझने की भूल ना करे अमेरिका चीन के सरकारी मेडिया हाउस ग्लोबल टाइम्स के एडिटर हो सीजिन ने आशंका जताई है कि अमेरिका में 9-11 जैसा आतंकी हमला फिर से हो सकता है यह अन्देशा उन्होंने 9-11 हमले के 20 साल पूरे होने के मौके पर जताया है उन्होंने कहा 11 सितंबर का हमला 19 आतंक्यों का किया गया आतंगाती हमला था लेकिन यह आतंक का आतंगाती हमला नहीं था आतंक बार दूसरे घातक हमले के लिए ताकत जुटाएगा समय बताएगा कि चीन को अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझना अमेरिका की भूल है और अमेरिका के बीच रिस्ते इतने बिगल चुके हैं कि चीन में उईगर मुसल्मानों पर हो रहे अत्यचारों को लेकर अमेरिका के सहयोगी देशों ने भी चीन पर पावंदिया लग पर आतंकियों को परिवासित करना बंद कर देना चाहिए उन्होंने कहा आतंकी सिर्फ आतंकी होते हैं राजनितिक फायदे को देखते हुए आतंकियों को परिवासित करने का मतलब है आतंकी गत्वदियों को नजर अंदाज करना जिसकी वज़े से अंतरास्टे इस तर पर रातंग के खिलाब साजी लड़ाई कमजोर परती है और इसी तरह की खबरे देखने के लिए जुड़े रहे हैं चैलेंज नुज के साथ नमस्कूर।